सो हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सभी का Biostudy with Nikhil YouTube channel पे। यहाँ पे हम बायोलॉजी सीखते हैं एक सिंपल वे के अंदर, तो आप सभी को पता ही है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल में हम क्लास ट्वेल्थ इलेवन का बायोलॉजी देखते हैं, ट्वेल्थ का केमिस्ट्री फिजिक्स भी हमने स्टार्ट किया है। Okay, I M P one shoot video, diagrams कैसे ड्रॉ करें, बहुत सारे difference between video series, one shoot video, बहुत सारे सीरीज आपके लिए लेके आए हैं। और अभी आप देखो यहाँ पे सिंपल में क्लास एट्थ, नाइन्थ एंड टेंथ का साइंस भी लेते हैं और ये फिफ्टी परसेंट अपलोड हो चुका है। मतलब अगर बीस चैप्टर है तो दस चैप्टर अपलोड हो रहे हैं या फिर हो चुके हैं, ठीक है। और धीरे धीरे हम बाकी के रिमेनिंग चैप्टर्स भी अपलोड कर रहे हैं। तो आज आपका सिंपल में ये क्लास टेंथ साइंस से रिलेटेड वीडियो है, वो है टेस्ट सीरीज़ के ऊपर। टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी टू ट्वेंटी वन के अंदर जो एग्जाम होगा उसके रिलेटेड ये टेस्ट सीरीज़ को डिज़ाइन किया गया है। मतलब इसके अंदर के जो आने वाले चांसेस है क्वेश्चंस के वो बहुत ज़्यादा है, मतलब इसके अंदर के ही क्वेश्चंस आपको एग्जाम के अंदर पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो यह है हमारा चैप्टर नंबर थ्री, थ्री के ऊपर की ये टेस्ट सीरीज़ है, ठीक है। और ये टेस्ट सीरीज़ के अंदर हम क्या करते हैं, दो वीडियो होते हैं, एक होता है क्वेश्चन शीट वाला, एक होता है आंसर शीट वाला। तो ये वीडियो है क्वेश्चन शीट वाला। तो chapter number first and second का जो क्वेश्चन शीट है और आंसर शीट है वो अपलोड हो चुके हैं। सो चैनल के प्लेलिस्ट में आपको दिखेगा कि class tenth science new syllabus okay test series videos, तो आपको वहाँ पे सिंपल में सभी के सभी चैप्टर के क्वेश्चन शीट प्लस उसके आंसर शीट मिल जाएंगे, ठीक है। तो यह है हमारा टेस्ट सीरीज आपके लिए फ्री में हमने दिया है, ठीक है। तो गाइज आपको जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ ही साथ जो बेल आइकन है ना उसको भी हिट करना है, बिकॉज ये बेल आइकन क्या करता है, नोटिफिकेशन प्रोवाइड करता है आपको जब भी हम फ्यूचर में न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तब, ठीक है। और ये जो टेस्ट है ना इसको आपको एक घंटा दिया जाएगा, दो बीस मार्क की आपकी ये टेस्ट होगी, ठीक है। तो ये क्लियर में आपको समझ के लेना है। तो यह है आपकी चैप्टर नंबर थ्री के ऊपर। तो गाइज अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन हो सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है बायो स्टडी विद निखिल, ऐसा सर्च करोगे टेलीग्राम एक ऐप है वो डाउनलोड करनी पड़ेगी, उसके अंदर ऊपर अगर आप जाओगे तो वहाँ पे सर्च होगा bio study with Nikhil group आएगा, उसके अंदर लगभग थ्री थाउजेंड से ज़्यादा स्टूडेंट है हमारे ग्रुप के अंदर, आप भी ज्वाइन हो सकते हो, ठीक है। और हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पे भी आप फॉलो कर सकते हो, उसका भी नाम है bio study with Nikhil. Clear बात है, तो समझ में आ गया। अभी देखो ये चैप्टर नंबर थ्री के ऊपर होने वाली है। सबसे पहले मैं तो आपको फॉर्मेट बता देता हूँ कि हमारी टेस्ट कैसे होने वाली है, ठीक है। क्वेश्चन शीट कैसी होगी आपकी, देखो इसके अंदर चार क्वेश्चन होंगे। सबसे पहला question one, then question two, then question three and question four, ठीक है, समझ में आ गया। क्वेश्चन फर्स्ट के अंदर ए एंड बी दो टाइप होगा, इसके अंदर भी दो टाइप होगा। फर्स्ट के अंदर दो क्वेश्चंस हो गए एक एक मार्क के, मतलब दो मार्क। इसके अंदर भी दो क्वेश्चन हो गए एक एक मार्क के, मतलब दो मार्क। इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू पूछे जाएंगे, इसके अंदर आपको फिलिंग द ब्लैंक पूछा जाएगा।
ओके, इसके अंदर आपको जो है फिलिंग द ब्लैंक पूछा जा सकता है, वही सिंपल में, और ये आपको दो क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। तो ये आपको दो मार्क रहेंगे दो क्वेश्चन के, तो ये चार मार्क चार क्वेश्चन के मिल गए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू के अंदर ए बी, ए के अंदर आपको तीन क्वेश्चन रहेंगे, तीन में से दो सॉल्व करने हैं। बी के अंदर भी तीन रहेंगे, तीन में से दो सॉल्व करने हैं, और ये चार चार मिला के टोटल हो जाएंगे हमारे एट मार्क, क्लियर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर एक ही क्वेश्चन होगा, वो रहेगा थ्री मार्क का, और ये सिंपल में ये हो गया थ्री मार्क। और उसके बाद एक क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर एक ही क्वेश्चन रहेगा और वो रहेगा फाइव मार्क का, मतलब ये हो गए एट मार्क। ये एट प्लस एट हो गए सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस फोर हो गए ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी मार्क का आपका टेस्ट होगा, ठीक है। आपका फॉर्मेट समझ में आ गया होगा इसका, यह है हमारा टेस्ट का फॉर्मेट। उसके बाद अभी देखो, मैं आपको पहले बता देता हूँ कि अगर आपने, अगर आपने ये चैप्टर नंबर थर्ड, थर्ड मतलब इसका नाम है life process living organism part two, ये थर्ड वाला चैप्टर है आपका science, okay, science part two का थर्ड वाला चैप्टर। तो ये अगर आपने सीखा नहीं है, अगर पढ़ा नहीं है, इसकी प्रैक्टिस नहीं की है, तो पहले आप प्रैक्टिस करो, उसके बाद टेस्ट देखना, फिर आप इसको मतलब कि देखना नहीं है आपको किताब में, वो ऐसे ही सॉल्व करके देखना है, ठीक है। सो अगर आपने इसकी पढ़ाई अच्छी तरीके से की है तो अभी आपके सामने टेस्ट आप इसका होगा। जल्दी से आप एक, अ, यहाँ पे नोटबुक लीजिए या फिर ब्लैंक स्पेस, अ, जो पेजेस है वो लीजिए, उसके अंदर आप सॉल्व करके देखो, ठीक है। तो अगर नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पे आपको वीडियोज़ मिलेंगे, वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो देखो अभी इसका जो क्वेश्चन शीट है वो आपके सामने आने वाला है और इसका आंसर शीट भी मैं जल्दी बना, बना दूंगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहला आपका क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, उसके अंदर ए, इसके अंदर दो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, दो मार्क, एक एक मार्क के दो। सबसे पहला है in human sperm production occurs in the organ. जो ह्यूमंस है मतलब हम ह्यूमन बीइंग, हमारे अंदर मेल फीमेल होते हैं। मेल के अंदर क्या होता है, स्पर्म का प्रोडक्शन होता है। प्रोडक्शन मतलब क्रिएट होना, तैयार होना। ये स्पर्म क्या है, तो एक गैमेट है, मेल गैमेट हम जिसको बोलते हैं। और ये मेल गैमेट स्पर्म किसके अंदर होता है, ऑकर्स इन द ऑर्गन, मतलब जो प्रोडक्शन है, मतलब जो स्पर्म है मेल गैमेट, वो ह्यूमन बॉडी के अंदर कौन से ऑर्गन के अंदर वो तैयार होता है, वो आपको यहाँ पे उसका नेम लिखना है, ठीक है। ये समझ में आ गया, ये है आपके फर्स्ट में एमसीक्यू। उसके बाद सेकंड है body breaks up into several fragment. जो बॉडी है ना वो बहुत सारे हिस्से में ब्रेक हो जाती है एंड हर एक फ्रैगमेंट मतलब each fragment start to live as a new individual, और हर एक जो हिस्सा वो बॉडी का नव, एक नया एक एनिमल बन जाता है, नया प्लांट बन जाता है। उस टाइप के रिप्रोडक्शन को, वो असेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसका एक नाम होता है, ठीक है। वो नाम आपको यहाँ पे लिखना है। जब इसका आंसर शीट का वीडियो होगा ना, उसके अंदर मैं आपको पूरा पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा। यहाँ पे सिंपल में मैं आपको क्वेश्चन शीट दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए हो गया, अभी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का बी देखते हैं, बिकॉज क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के ए के अंदर हमने दो एमसीक्यू देख लिए। अब क्वेश्चन नंबर बी देखो, इसके अंदर है यहाँ पे सिंपल में question number three, complete the paragraph with the help of the words given in the bracket. ये पैराग्राफ जो है ना वो आपको भरना है, इसके अंदर ही आपको सिंपल में दो मार्क मिल जाएंगे। देखो इसके अंदर आपको देखो सबसे पहले तो ये आपको हिंट है यहाँ पे, सबसे पहला ये एक वर्ड, उसके बाद endometrium of uterus second word, then follicle stimulating hormone third word, oestrogen fourth word, progesterone fifth and corpus luteum six, ठीक है। तो ये जो है ना ये सिंपल में हिंट है। हिंट मतलब क्या होता है, यहाँ पे जो वर्ड है ना यही आपको नीचे भरने हैं, सिर्फ इसका सीक्वेंस आगे पीछे है, मतलब कौन सा वर्ड कहाँ पे लग, लगेगा ये अगर आपको समझ में आ गया तो सिंपल में यहाँ पर ही आपको समझ में आ जाएगा पूरा। और यहाँ से हमारा जो मेन पैराग्राफ है ना स्टार्ट होता है वो होता है ग्रोथ से, ठीक है, ग्रोथ से, और एंड होता है हमारा यहाँ पे, ठीक है, क्लियर में समझ में आ गया। तो इसके अंदर जो भी ये फिलिंग द ब्लैंक फर्स्ट, उसके बाद ये सेकंड, उसके बाद ये ओके ये सेकंड, उसके बाद ये थर्ड, उसके बाद ये फोर्थ, उसके बाद ये फिफ्थ, ये पूरी आ गई फिफ्थ, इसके अंदर ये सिक्स्थ और उसके बाद ये seventh, one two three four five six seventh and eight, ठीक है, अभी एट है ऑफ, उसके अंदर दो है, कुछ एक कम जाएगा के अंदर, ये जो पहले फिल इन द ब्लैंक्स है इसके अंदर दो होंगे, ठीक है, इसलिए एट है फिल इन द ब्लैंक और एट आपको यहाँ पे वर्ड दिए जाएंगे और यही आपको सीक्वेंस वाइज इसके अंदर भरने हैं। इसका पढ़ाई अच्छे तरीके से हुआ है वो इजीली इसको भर पाएगा, ठीक है। यह है क्वेश्चन फर्स्ट का बी। ओके, क्वेश्चन सेकंड का अभी ए देखो, क्वेश्चन फर्स्ट का ए बी हो गया, अभी क्वेश्चन सेकंड का ए देखो, इसके अंदर देखो आपको चार क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन में से सिंपल में आपको दो ही सॉल्व करने हैं, मतलब कि एनी टू आपको यहाँ पे सॉल्व करने हैं। इसके अंदर जो को फर्स्ट वाला, explain with the example types of asexual reproduction in unicellular organism. Unicellular organism मतलब क्या कि जो ऑर्गेनिज्म सिंगल सेल से बनता है उसको हम बोलेंगे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, क्लियर है। एंड इसके अंदर असेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन होता है। असेक्सुअल टाइप का रिप्रोडक्शन मतलब कि रिप्रोडक्शन मतलब एक से दो एनिमल बन जाना, उसको हम बोलेंगे रिप्रोडक्शन, ग्रोथ भी बोल सकते हैं। तो वो जो है ना उसके अंदर असेक्सुअल मतलब जिसके अंदर गैमेट्स इन्वॉल्व नहीं होते वो होता है असेक्सुअल टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन। और वो रिप्रोडक्शन जो है वो आपको उसके लिखना है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर कौन से गैमेट फॉर्म न करते हुए रिप्रोडक्शन कौन कौन से होते हैं वो आपको ध्यान में लिखना है यहाँ पे सिंपल में। उसके बाद next, explain the concept of I V F. ये आई वी एफ क्या है, इसका लॉन्ग फॉर्म है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। तो इन विट्रो फर्टिलाइजेशन क्या होता है ये आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। उसके बाद question number six, explain types of twins. Twins क्या होते हैं, जो कि कभी-कभी क्या होता है, ट्विंस कैसे बनते हैं मैं आपको बता दूँ। ट्विंस कब बनता है कि जब यहाँ पे आपको पता है कि ये ओवम होता है फीमेल गैमेट और स्पर्म होता है, ठीक है, मेल गैमेट। अभी किसके, किस मेल के अंदर क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्पर्म एक्टिव होते हैं। अभी देखो एक इजैकुलेशन के अंदर फोर मिलियन स्पर्म बाहर निकलते हैं, कितने मिलियन, कितने मिलियन? फोर मिलियन। फोर मिलियन मतलब कितने होते हैं पता है आपको? फोर मिलियन मतलब कि सिंपल में ये जो है वो चालीस लाख हम बोल सकते हैं, चालीस लाख स्पर्म यहाँ पे रिलीज होते हैं। और वो कभी-कभी क्या होता है, एक ही स्पर्म अंदर जाता है तो एक, एक और इधर बेबी बन जाता है, फीटस बन जाता है। लेकिन समटाइम क्या हो जाता है कि दो जो यहाँ पे सिंपल में स्पर्म है ना, वो दोनों भी अंदर चले जाते हैं और सिंपल में दो बन जाते हैं फीटस, और उसको हम बोलते हैं ट्विंस। ये ट्विंस जो है उनके टाइप्स होते हैं, वो टाइप्स आपको यहाँ पे लिखने हैं, ठीक है। क्लियर हो गया, ये समझ के लेना है आपको। और ये तीन में से आपको दो ही सॉल्व करने हैं। आपके मेन एग्जाम के अंदर भी और में होते हैं और इसके अंदर भी हमने और में रखे हुए हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये आपको सिंपल में समझ के लेना है। उसके बाद आगे देखो, आगे है क्वेश्चन नंबर टू के अंदर बी, ए हो गया, अभी बी, बी के अंदर भी सेम कंडीशन थ्री दिए जाएंगे, दो सॉल्व करने हैं, ओके। इसके अंदर देखो, अभी इसको मैं आंसर शीट के अंदर अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा कैसे आपको लिखना है, कहाँ पे ये मिलेगा आपको चैप्टर के अंदर, वो भी बता दूंगा। ये आपका सिंपल में यहाँ पे क्वेश्चन शीट है, ठीक है। तो देखो question number seven, write down the name of any two sexual disease. जो सेक्सुअल डिसीज है इसके दो नाम आपको लिखने हैं सिंपल में, दो मार्क मिल जाएंगे। Flower with is sexual reproductive organs, सबसे पहले फ्लावर क्या होता है उसको एक्सप्लेन करो, उसके सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को एक्सप्लेन करो, मिल जाएंगे दो मार्क। और यहाँ पे देखो question number nine, what is menstrual cycle, menstrual cycle क्या होता है ये एक्सप्लेन करो, एंड डिस्क्राइब इट ब्रीफ, इसको ब्रीफ के अंदर एक्सप्लेन करना है, ठीक है। मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होता है ये अगर आप लिखोगे ना तो आपको दो मार्क नहीं मिलेंगे, आपको सिंपल में एक मार्क मिलेगा या फिर आधा ही मार्क मिलेगा। अगर आप इसको, इसकी डेफिनेशन लिखते हो, इसका इंपॉर्टेंट बातें लिखते हो, उसके बाद इसको डिस्क्राइब करते हो, कौन कौन से फेजेस होते हैं वो लिखते हो ना, तो अच्छे तरीके से आपको दो में से दो मार्क मिलेंगे, ये आपको कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो ये है क्वेश्चन नंबर टू बी। उसके बाद है question number three. Question number three के अंदर एक ही क्वेश्चन है, थ्री मार्क का ही क्वेश्चन है। Draw diagram of human female reproductive system. जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है ना, इसकी डायग्राम आपको ड्रॉ करनी है। अगर इसकी डायग्राम आपको ड्रॉ नहीं करनी आती ना, तो इसका वीडियो आपको मिल जाएगा चैनल के प्लेलिस्ट के अंदर। उसके अंदर हम कौन-कौन से डायग्राम्स, जो इंपॉर्टेंट डायग्राम्स है उसको कैसे ड्रॉ करें, उसकी ट्रिक भी मैंने बता दी, वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये सॉल्व हो गया। उसके बाद next question number four and last question, वो है फाइव मार्क का एक ही क्वेश्चन है, वो है explain asexual reproduction in plants. Plants के अंदर असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल मतलब जिसके अंदर गैमेट्स फॉर्म नहीं होते, gametes are not form, and reproduction मतलब क्या, formation of life, okay, from pre existing life. एक लाइफ से दो लाइफ बन जाती है ना, तो ये, ये हो गए लाइफ फॉर्म हो गए, लेकिन किससे, प्री एग्जिस्टिंग, पहले जो अस्तित्व में थी उससे नवी न्यू लाइफ बन गए, उसको हम बोलेंगे रिप्रोडक्शन। तो ये असेक्सुअल गैमेट ना, मतलब gamete without formation of gamete, how organisms are form, okay, from their pre existing parents, उसको हम बोलेंगे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और ये असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के आपको टाइप्स बताने हैं या फिर इसको एक्सप्लेन करना है प्लांट्स के अंदर कौन कौन से टाइप के असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं या फिर पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको सिंपल में बताना है question number four. Question number four एक ही क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर भी एक ही question, question number two B के अंदर तीन में से दो, क्वेश्चन नंबर टू ए के अंदर थ्री में से दो, उसके बाद क्वेश्चन नंबर वन बी इसके अंदर एक ही, और क्वेश्चन नंबर वन ए इसके अंदर दो एमसीक्यू, दो ही आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो यह है हमारा टेस्ट का फॉर्मेट, ये आपको फ्री में है, आप सॉल्व कर सकते हो। अच्छी तरीके से सॉल्व करो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसके अंदर व्यूज़ आने चाहिए, ठीक है। और जैसे ही व्यूज़ आते हैं अच्छे तरीके से, मुझे लगता है कि नहीं बहुत बच्चों के सामने ये वीडियो चला गया है, तो फिर मैं इसकी आंसर शीट भी डाल दूंगा, ठीक है। आंसर शीट का वीडियो भी आपको मिल जाएगा, कहाँ पे मिलेगा वो, चैनल के प्लेलिस्ट में, class tenth science new syllabus ऐसा टेस्ट सीरीज़ का आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट मिलेगा, उसके अंदर आपको वीडियो मिल जाएंगे सभी चैप्टर के क्वेश्चन शीट के प्लस आंसर शीट के, ठीक है। तो गाइज ये है हमारा chapter number three, that is the life processes in living organism part two, और ये आपके साइंस पार्ट टू में का थर्ड चैप्टर है, ठीक है। इसकी आंसर शीट मैं आपको जल्दी ही दे दूंगा, ठीक है। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही साथ ये वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.